हेलो नमस्ते my dear friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे one of the best social work के जॉब के बारे में, जो कि है Fresher's के लिए। काफ़ी टाइम से आप लोग का ये हमेशा रिक्वेस्ट रहता है कि Fresher's के लिए जॉब काफ़ी कम आते हैं, तो आप सभी के दुख दर्द को मैं काफ़ी अच्छे से समझती हूँ और इसीलिए मैं आज लेके आई हूँ Fresher's के लिए एक बेहतरीन जॉब। आज चलिए इस वीडियो में डिटेल में हम बात करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबके लिए एक खुशी बांटना चाहती हूँ। खुशखबरी है कि मुझे कल ही यानी कि आपको 19 अक्टूबर को गोल्ड मेडल मिला है दो दो सब्जेक्ट में। बहुत जल्दी मैं डिटेल पोस्ट करने वाली हूँ, मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो मैं जल्दी बताऊंगी कि मुझे किस सब्जेक्ट के लिए और कहाँ पे गोल्ड मेडल मिला है। थोड़ा सा डिटेल शॉर्ट में बता देती हूँ कि MSW course के लिए मैं अपने बैच में टॉप की थी और इसके लिए मुझे दो गोल्ड मेडल मिले हैं। तो इस वीडियो में हम अभी जॉब की बात करते हैं, नेक्स्ट हम वीडियो में बात करेंगे इस बारे में। तो चलिए बिना किसी देर के वैकेंसी को देखते हैं पहले। This is the full advertisement which is released by the Tata Memorial Center, that is Homi Bhabha Cancer Hospital and Research Center, which is situated at the Muzaffarpur district of Bihar, and this is regulated by the HRD department and it is the project based position for the social work. चलिए बात करते हैं डिटेल में। ये नोटिफिकेशन 17 अक्टूबर 2023 को रिलीज़ हुई थी और इसका जो वेन्यू होगा इंटरव्यू का वो आपका सेम जगह है, Shri Krishna medical college S K M C H है आपको मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि उमा नगर में सिचुएटेड है। वहीं आपको जाके इंटरव्यू देना है और फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा एज ए सोशल वर्कर। तो चलिए डिटेल में देखते हैं। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, those who are eligible, they can apply for, they can go for the interview and the process of recruitment is very simple. You have just go to the interview. चलिए डिटेल में थोड़ा सा हम जानते हैं कि यहाँ पे कौन सी वैकेंसी है जो कि सोशल वर्क वालों के लिए है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक कैंसर स्क्रीनिंग प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट किया जा रहा है। अलग अलग डेट पे यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो डिफरेंट है। हम बात करते हैं सोशल वर्क की। थोड़ा सा आप देख सकते हैं जो लोग भी सोशल वर्क में पढ़ते हैं उनके कोई ना कोई फ्रेंड जो होते हैं वो मास्टर इन जो पब्लिक हेल्थ होता है वो ज़रूर होते हैं। तो अगर आपका कोई फ्रेंड या कलीग्स कोई भी हो सकता है जो कि इस तरह का वैकेंसी ढूंढ रहा हो, जो कि एम पी एच किया हो, उसको भी आप ये वीडियो बता सकते हैं। साथ ही एम एस सी नर्सिंग वाले भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, B S C nursing, G N M, इस तरह से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास के लिए आप के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी आई है। चलिए देखते हैं सोशल वर्क के लिए वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप सीरियल नंबर आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है जो कैंसर स्क्रीनिंग प्रोजेक्ट जो है 38 डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार में चल रहा है, उसके लिए ही आपको सिक्स ऑफ नवंबर 2023 को आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर होगा। जो पोस्ट का नाम बोले तो वह पेशेंट असिस्टेंट का। काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट है, सोशल वर्क वालों के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। This is a golden opportunity those who have just completed their masters in social work and they want to go for the job, they are searching for interview, they are searching for job, they are searching for their career path, then they can choose this vacancy for their Starting in starting job means freshers job. So चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो बी डी एस या बी ए एम एस या फिर बी एम एल टी और graduate with the minimum one year experience in hospital and development sector मांगी गई है। यानी कि आप इस सब सब्जेक्ट से अगर आपने ग्रेजुएशन किया है और आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है हॉस्पिटल सेटिंग में, डेवलपमेंट सेक्टर में, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, यानी कि अगर आप बी एस डब्ल्यू हैं तो डायरेक्ट इसमें रिक्रूटमेंट हो सकता है एक साल के वर्क एक्सपीरियंस पे। दूसरी बात कि अगर आप एम एस डब्ल्यू किए हैं तो यहाँ पे एज ए फ्रेशर भी इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। M S W post graduate in social work, जो भी एम एस डब्ल्यू किए होंगे उनको यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। तो this vacancy for the freshers, those who have completed just their master degree in social work और either searching for job और want to go for the career opportunity, they are confused with the or they are searching for the fresher job, for the for them this is the very golden opportunity. Age limit की बात करें that is 40 years as on date of interview. आपका डेट ऑफ इंटरव्यू यानी कि सिक्स ऑफ नवंबर 2023 तक 40 साल से कम उम्र होना चाहिए। सैलरी की सैलरी की बात करें तो सैलरी यहाँ पे 15,000 से लेकर 20,000 पर मंथ होगा। नंबर ऑफ वैकेंसी 3 है, तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपको। अगर आप बिहार के बिलोंग करते हैं तो, तो आपके लिए फिर ये बहुत ही अच्छी बात है। The appointment is initially for the period of 6 months and till the continuation of the project and whenever is earlier. यानी कि ये जो वैकेंसी होगा उसके लिए अपॉइंटमेंट अगर आपकी की जाती है तो 6 मंथ्स के लिए इनिशियली पीरियड में किया जाएगा, फिर उसको एक्सटेंड किया जा सकता है या फिर जब तक ये प्रोजेक्ट है तब तक आप इस पोस्ट पे बने रहेंगे। Please note that the recruitment process may include written test or the personal interview for the given post. Further, the note that there will be the scrutiny of the application prior to initiation of the recruitment process and will include document verification with original certificate regard to qualification and the experience. Hence, candidate are advised to carry the resume along with original educational and experience certificate, PAN card, Aadhaar card and one set of self-attested copies of all these documents. Candidate for whom document verification is done satisfactorily will only be allowed for the further recruitment. यानी कि आपको इंटरव्यू वाले दिन क्या करना है, एक तो बात दी गई है कि जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है यहाँ पे एग्जैक्ट क्लियर नहीं कहा गया, या तो वो रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू हो सकता है या पर्सनल इंटरव्यू के लिए, दोनों हो सकता है, लेकिन ज़्यादा बहुत ज़्यादा यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू के बेस पे ही जॉब होती है। दूसरी बात, जो भी आपका जो स्क्रूटिनी होगा, यानी कि आपके एप्लीकेशन को छांटा जाएगा, उसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो भी होगा उसके लिए आपको सबसे पहले पहला इनिशियल चीज़ है कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, वो भी क्या ओरिजिनल सर्टिफिकेट जितने भी आपके एजुकेशन से जुड़ा हुआ है, एक्सपीरियंस से जुड़ा हुआ है, या फिर जो रिज्यूमे बोल लें या फिर जो भी आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो भी आपका आइडेंटिटी कार्ड है उसको भी चेक किया जाएगा और जब आ, वो उसमें आप एलिजिबल पाए जाएंगे फर्दर प्रोसेस में आपकी रिक्रूटमेंट होगी। This is all about this vacancy. फिर भी अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी कन्फ्यूजन है तो you can ask to this email address that is the given in, ये वेबसाइट है, ईमेल एड्रेस है, फ़ोन नंबर भी दिया गया है, आप देख सकते हैं पूरा एड्रेस दिया गया है। इस पे जाके आपको इसके बारे में कोई भी जानकारी हो, जुड़ा हो, किसी भी तरह का क्यूरी हो इस रिक्रूटमेंट से related, then you can ask. अगर आप मुझसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझसे भी पूछ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, जरूर उसको ज्वाइन कीजिए। सोशल वर्क के हैं, डेफिनेटली आपको ये चैनल हेल्प करेगा। This is all about today. फिर मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।